रूस की शैतानी मिसाइल का तोड़ निकालने के लिए America ने भी एक बेहद ताकतवर Hypersonic Missile का टेस्ट किया जो कामयाब रहा। पिछले महीने रूस ने सरमात नाम की परमाणु बम दागने वाली अपनी उस सबसे ताकतवर Hypersonic Missile का टेस्ट किया था, जिसे America सेटन यानी शैतान कहता है। ऐसे में जब रूस जैसे America के दुश्मन ने इतना घातक हथियार तैयार कर लिया तो फिर America भी कहां पीछे रहने वाला था। उसने भी अपनी Hypersonic Missile का परीक्षण कर डाला, जो कि बीते शनिवार को उसके कैलिफोर्निया राज्य के दक्षिणी तट के पास हुआ। अमेरिकी वायुसेना ने बताया कि उनकी मिसाइल ने आवाज की रफ्तार से भी 5 गुना तेजी से उड़ान भरी और हवा में आवाज की स्पीड होती है लगभग 1234 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब कि America की मिसाइल की रफ्तार 6000 किलोमीटर प्रति घंटा से ज्यादा रही। बताया गया कि अमेरिकी वायुसेना ने अपनी Hypersonic Missile बम दागने वाले B-52 विमान से टेस्ट लॉन्च की, जो कि सफल तो रहा ही, एक रिकॉर्ड भी बन गया, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ जब America ने हवा से अपना कोई हाइपरसोनिक हथियार दागा। असल में America के पास अब तक एक भी Hypersonic Missile नहीं है जिससे वो अपने दुश्मन पर वार कर सके। अभी वो हाइपरसोनिक हथियारों की रिसर्च में ही लगा है और चीन और रूस जैसे उसके दुश्मन तेजी से हाइपरसोनिक मिसाइलों पर काम कर रहे हैं, क्योंकि Hypersonic Missile ऐसा खतरनाक हथियार है जिसे मार गिराना मुमकिन ही नहीं। इसी वजह से वो जंग के मैदान में बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित हो सकती है। स्पीड के मामले में Hypersonic Missile का कोई सानी नहीं। ये ऐसी मिसाइल होती है जो आवाज की रफ्तार से कम से कम 5 गुना तेजी से उड़ सकती है, मतलब 6000 किलोमीटर प्रति घंटा से ज्यादा की रफ्तार। और इस रफ्तार पर उड़ते हुए Hypersonic Missile अपनी चाल भी बदल सकती है। रफ्तार और उसके साथ चाल बदलने की क्षमता, ये दो ऐसी ताकतें हैं जिसकी वजह से Hypersonic Missile को डिटेक्ट करना मुश्किल होता है और आधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम तक उनका शिकार नहीं कर पाते। इसी वजह से दुनिया के देशों में हाइपरसोनिक हथियार बनाने की होड़ लगी है। और America को टेंशन इसलिए भी है क्योंकि रूस ने पिछले महीने जो सरमत Hypersonic Missile टेस्ट की थी उसके बारे में दावा है कि अगर वो एक बार चल गई तो ब्रिटेन जैसा देश तबाह हो जाएगा, क्योंकि सरमत मिसाइल की स्पीड 25,000 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा है और उसकी रेंज 18,000 किलोमीटर है, यानी दुनिया के बड़े से बड़े शहर रूस की मिसाइल की जद में है। और तो और दावा है कि वो एक साथ 12 परमाणु बम दाग सकती है, जिनमें हर एक बम 550 किलोटन जितना भारी है। वहीं खबर है कि चीन एक ऐसी Hypersonic Missile बनाने में लगा है जो कि चलती कार का भी शिकार कर सकेगी। यह दावा मिसाइल बनाने में लगे खुद चीन के वैज्ञानिकों की टीम ने अपने रिसर्च पेपर में किया है, जिसमें बताया गया कि चीन आवाज की रफ्तार से 5 गुना तेजी से उड़ने वाली ऐसी Hypersonic Missile बना रहा है जो सड़क पर दौड़ती कार के चिथड़े उड़ा देगी। असल में इस तरह का हथियार बनाने में सबसे बड़ी दिक्कत होती है इतनी तेज स्पीड पर अपने निशाने को ट्रैक करना। लेकिन चीन के वैज्ञानिकों ने दावा किया कि उन्होंने इस समस्या का हल निकाल लिया है। बताया गया कि इसके लिए चीन अपनी मिसाइल में एक नए तरह का ट्रैकिंग सिस्टम लगाएगा, जिससे वो अपने टारगेट को काफी दूर से ही मार गिरा सकेगा। चीन की ये मिसाइल हीट सीकिंग मिसाइल है, यानी वो अपने टारगेट से निकलने वाली गर्मी के जरिए उसको डिटेक्ट करेगी और आमतौर पर इस तरह की मिसाइलें अपने निशाने का पीछा करने के लिए इंफ्रारेड सेंसर का इस्तेमाल करती हैं। लेकिन चीन के वैज्ञानिक इस काम के लिए मोशन सेंसर को जरिया बनाएंगे, जिसका मतलब होगा टारगेट पर बिल्कुल सटीक वार।